सितंबर मंथ देख लेते हैं। सितंबर मंथ का प्राइस कहाँ पर है, इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पर काम करोगे तो पता नहीं लगता कब क्या हो जाए, कब कौन बर्बाद हो जाए। पता है क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन बेचारों के पास में नॉलेज ही नहीं है। दोस्तों ये एक वीडियो देखने के बाद ना आपको ऑप्शन के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें पता लगने वाली है। ऑप्शंस क्या होते हैं, कैसे होते हैं, बहुत ही बिल्कुल basic से वीडियो समझाऊंगा, एक पूरी पिक्चर क्लियर कराऊंगा आपको आज की इस वीडियो के अंदर। देखो दोस्तों, जब हम बात कर रहे हैं ना शेयर मार्केट में, तो मैं कई बार आपको बता चुका हूं कि शेयर मार्केट वो जगह है जहां पर सोते सोते भी पैसे बनते हैं। आप कहोगे कैसे बनते हैं, मैं आपको बोलना चाहूंगा उस जगह को जहां पर सोते सोते पैसे बनते हैं ना, उसको ऑप्शन बोलते हैं। और ऑप्शन में भी ऑप्शन सेलिंग होती है। देखो मैं फिर से एक बार वो चार्ट समझा देता हूँ, क्योंकि जो चार्ट है ना वो हर इंसान के माइंड में होना चाहिए शेयर मार्केट को लेकर। जब हम बात करते हैं नॉर्मली तो क्या क्या चीज़ें आती हैं, इक्विटी आती है। यहाँ पे फिर क्या होता है, इक्विटी के बाद में लाइक कह सकते हो करेंसी सेगमेंट काउंट होता है। उसके बाद में बात करें तो कमोडिटी मार्केट आ जाता है। ध्यान देने की बात है, इक्विटी मार्केट में तो केवल और केवल आप क्या कर सकते हो, बाय करके चल रहे हो, है ना। बाय करने के बाद में यहाँ पे ऐड कर दिया गया सेकंड पार्ट इसका फ्यूचर, जिसमें कि आप बाय भी कर रहे हो, आप सेल भी कर रहे हो। यहाँ पर एक और चीज ऐड हो गई जिसको बोलते हैं ऑप्शंस। अब ऑप्शंस में हम बाय करके भी चल सकते हैं, ऑप्शन में हम सेल करके भी चल सकते हैं। मैं आपको एनएसई के डाटा के थ्रू समझाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग स्पेसिफिकली करेंसी के अंदर काम कर सकते हैं ऑप्शंस के अंदर, और ऑप्शन में भी क्या, ऑप्शन सेलिंग। तो समझ लीजिए कैसे होता है। करेंसी की बात करें तो करेंसी में कोई ऐसा नहीं है कि आप केवल बाय करके चल सकते हो। यहाँ पर काम करना है ना तो आपको फ्यूचर में काम करना पड़ेगा और ऑप्शंस में काम करना पड़ेगा। अब जो लाइक कह सकते हो समझदार आदमी होगा वो पहले ही जानता है कि ऑप्शंस के अंदर अगर सोते सोते पैसे बन सकते हैं तो कैसे बनाए जाएंगे, समझाता हूँ। तो यहाँ पे हम बाय करके भी चल सकते हैं मेरे भाई, यहाँ पे सेल करके भी चल सकते हैं, सेम यहाँ पे बाय करके भी चल सकते हैं, सेल करके भी चल सकते हैं। ऐसे कमोडिटी में होता है, वहाँ पे भी कोई ऐसा नहीं है कि इक्विटी वाला रूल है कि पूरा पैसा पे करो। और फ्यूचर का फायदा क्या होता है, फ्यूचर का आपको पता ही है कि पैसे अमाउंट कम लगती है, ठीक। यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म की जगह, बस ये दिक्कत है कि यहाँ पे तीन महीने, छः महीने, दस महीने आगे की कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम कर सकते हो, बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें तो पैसे कमाना है, कॉमन सी बात आती है। इतना लंबा लंबा ट्रेड में कोई जाता भी नहीं है। देन उसके बाद बात करें कमोडिटी मार्केट की, तो यहाँ पे भी काम करना है ना तो उसके फ्यूचर में और उसके ऑप्शंस में ही काम करना पड़ेगा। क्लियर? सो ये चीज़ें आती है। यहाँ पे भी फ्यूचर में आप बाय करके चल सकते हो और सेल करके चल सकते हो, ऑप्शंस में भी बाय करके चल सकते हो और सेल करके चल सकते हो। आज मैं स्पेसिफिकली फोकस करता हूँ करेंसी के ऑप्शंस के ऊपर, ठीक है। फ्यूचर तो हम लोग जानते ही हैं, आइए समझते हैं। अब नॉर्मल सी बात है, करेंसी की बात करते हैं। करेंसी में जैसे मैं हमेशा बोलता रहता हूँ कि एक तो होता है लाइक इंडिया में जो हम करते हैं जो कि हंड्रेड परसेंट लीगल होता है, एक होता है इंटरनेशनल Forex trading जिसको कह सकते हो इंडिया में तो वो लीगल है ही नहीं, बहुत सारे लोग कर रहे हैं। देखो करने को तो लोग पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, अब आपको नंबर दो का ही काम करना है तो भाई तुम कुछ भी कर सकते हो, बट वो इंडिया में लीगल नहीं है, ठीक है। इसी कारण मैं अपने चैनल के ऊपर उसको ना तो प्रमोट करता हूँ, ना ही उसके बारे में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करता हूँ कि लोगों को वहाँ पे जाके कह सकते हो अचानक से मन करेगा कि मैं करना चाहूँगा और वहाँ पे वो थोड़ा बहुत पैसा भी गवाएंगे ना तो बहुत लाइक गंदा वाला फील आता है, विदाउट एनी रीजन नुकसान कराना। तो इंडिया में जो हम काम करने वाले हैं करेंसी में, उसमें बात करें तो टोटल हम लोग यहाँ पे सेवन पेयर में काम करते हैं, जैसा कि आप लोग जानते हो इंडिया में सेवन पेयर अलाउ हैं आरबीआई की तरफ से। और जो हम यूज़ कर रहे हैं ब्रोकर जो यूज़ कर रहे हैं वो कौन सा है, ब्रोकर की बात करें तो ब्रोकर हमारा होता है सेबी रजिस्टर्ड। सो दोनों कंडीशन फुलफिल कर लेते हैं हम, सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर होता है, आरबीआई अप्रूव्ड पेयर होता है, देन हम लीगल वे में काम कर सकते हैं। जितना भी पैसा बनेगा ना वो हंड्रेड परसेंट आपका होगा। अब करेंसी में सेवन पेयर्स की बात की जाती है तो सबसे इंपॉर्टेंट की बात करें, जैसे मैं यूज़ करता हूँ, मैं USDINR पे काम करता हूँ, देन यहाँ पे GBP INR पे काम करता हूँ, देन यहाँ पे JPY की बात करें, JPY INR की बात की जाए, देन यहाँ पे यूरो INR की बात की जाए, देन तीन क्रॉस करेंसी पेयर्स भी हैं जैसे GBP USD, ठीक, JPY USD and euro USD। तो टोटल ये सेवन है जो कि काम करने के लिए इंडिया में हंड्रेड परसेंट लीगल है। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो ये वाले पेयर को तो जानते हैं, ये वाले स्टार्टिंग जिनमें INR होता है, इनके बारे में लगता है कि ये कहाँ किए जा सकते हैं। इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, नीचे ना तीन बेस्ट ब्रोकर की लिंक दी हुई है, उनमें से एक है जिसका नाम है Alice Blue. अगर आप नए हो और आप इनमें भी काम करना चाहते हो, देखना चाहते हो इन तीन के अंदर भी, तो आप इस वाले ब्रोकर में नीचे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हो। और ओपन करने के बाद में मैं आपको बताना चाहूँगा आपको क्या मिलेगा। यहाँ पे जब अकाउंट ओपन करोगे तो आपको इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर एक्सेस दे दिया जाएगा, जहाँ पे मार्केट शुरू होने से पहले आपको ट्रेड लेवल शेयर कर दिए जाते हैं, ट्रेड आइडिया शेयर कर दिए जाते हैं कि आज क्या हो सकता है। जैसा कि यहाँ पे बताया गया था कि आज ऐसा हो सकता है, सेम कंडीशन यहाँ पे इंप्लीमेंट हो रही है। आप देख सकते हो मार्केट टोटली साइडवेज हो चुकी है। एक पर्टिकुलर रेंज आपको दे दी जाती है, वो पूरा पूरा गेम है, आपको समझा दिया जाएगा कैसे होगा। तो आप नीचे दी गई लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हो। देन उसके बाद बात करें नेक्स्ट स्टेप की। सो भाई ये तो बात आ गई यहाँ तक कि अब हम ऑप्शन पे जब गेम प्ले करेंगे तो ऑप्शन पे देखो ऑप्शन अवेलेबल तो होते हैं इनके भी, इनके भी, बट यहाँ पे दिक्कत पता है क्या आती है, क्योंकि लोगों को ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है। सोचो लोगों को पता ही नहीं है। एक्चुअल में टीवी के ऊपर आप जब देखते हो ना USDINR के बारे में, तो वो यहाँ पे एक छोटा सा आता है और कहता है टेन पैसा ऊपर बढ़ गया जी, टेन पैसा नीचे गिर गया जी, यही तो आता है ना नीचे ऊपर की तरफ, इतना छोटा सा आता है। बाकी टाइम क्या होता है, इक्विटी के बारे में बताते रहते हैं लोग, निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में बताते रहते हैं, इनके बारे में बताया नहीं जाता करेंसीज के बारे में, तो ज़्यादा लोगों को अवेयरनेस नहीं है। तो इन वाले पेयर्स के अंदर यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स अवेलेबल नहीं होती कि यहाँ पे ऑप्शंस के अंदर भी हम लोग ट्रेड कर पाएँ। तो हम लोग अवॉइड करते हैं इन वाले पेयर्स को कि हम यहाँ पे ऑप्शंस में काम करें। आप कहोगे फिर एक ही पेयर में काम करना है, भाई मैं बोलना चाहूँगा आप सब कुछ तो नहीं बन सकते ना कि आप कहने लगे मुझे डॉक्टर भी बनना है, मुझे इंजीनियर भी बनना है, मुझे टीचर भी बनना है, मुझे सब कुछ बनना है, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। आपको अपना एक फील्ड चूज़ करना होता है। तो मैं आपको ये बात बोलूँगा, USDINR आप चूज़ कर रहे हो ना, तो इसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाता है। कैसे मिल जाता है आइए समझाता हूँ। जब हम USDINR की बात करते हैं उस कंडीशन में यहाँ पे दोनों चीज़ें हैं। लाइक पहली चीज़ तो हो गई फ्यूचर, फ्यूचर में बेसिकली जैसे कि लिखा रहता है ना USDINR, AUG, like AUG हो गया और यहाँ पे FUT लिखा रहता है। तो जहाँ पर FUT लिखा हुआ है समझ जाओ वो फ्यूचर की बात की जा रही है। उसमें आप क्या कर सकते हो, आप उसको बाय करके भी चल सकते हो अगर आपको लगता है कि वो ऊपर की तरफ जा सकता है, और आप उसको सेल करके भी चल सकते हो कि अगर आपको लगता है कि वो नीचे की तरफ जा सकता है। तो ये तो बात हुई फ्यूचर की। अब बात आती है पॉइंट वन की तो हो गई, पॉइंट टू की हम बात करें तो यहाँ पे बात आती है ऑप्शंस की। तो ऑप्शंस के बारे में ज़रा ढंग से समझ लेते हैं, बहुत ही basic समझा देता हूँ स्टार्टिंग में, क्योंकि ज़्यादा स्ट्रैटेजीज वगैरह यहाँ पे शेयर करूँगा भी ना तो भी आपको क्लियर नहीं होंगी, क्यों, जब तक आप प्रैक्टिकल करके नहीं देखोगे। यहाँ पे ध्यान रखो ऑप्शंस जो होते हैं ना फोर टाइप्स के होते हैं। ऑप्शंस फोर टाइप के कौन कौन से होते हैं, लाइक आप तो एक कह सकते हो कॉल ऑप्शन, लाइक एक होता है पुट ऑप्शन, एक कॉल ऑप्शन और एक पुट ऑप्शन। अब इनको दो पार्ट में बांटा गया है, कैसे करके बांटा गया है, लाइक नंबर वन क्या है, कॉल को हम बाय करके चल सकते हैं। अगर हमें लगता है कि मार्केट ऊपर जाने वाली है तो हम क्या करते हैं, उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस को बाय कर लेते हैं। देन हम यहाँ पे पी को भी बाय करके चल सकते हैं। पी मतलब पुट यूरोपियन बोलते हैं, इसको कॉल यूरोपियन बोलते हैं, क्योंकि हम यूरोपियन सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। लाइक यहाँ पे सीई और पीई है, वरना यहाँ पे सीए और पीए भी होती है, अमेरिकन सिस्टम के थ्रू होता है आई थिंक वो। देन यहाँ पे पीई की बात करें तो यहाँ पे पीई को बाय हम करेंगे अगर हमें लगता है कि हमारी मार्केट नीचे की तरफ जा सकती है। मतलब मान लीजिए प्राइस अभी 82 खड़ा हुआ है, मैं कहता हूँ ये 81 तक आ सकता है, उस कंडीशन में तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पीई को बाय कर सकता हूँ, तो पीई की वैल्यू बढ़ेगी। अब यहाँ पे उल्टा भी गेम होता है, देखो ये गेम तो हुआ आम जनता के लिए जो कि मैं अवॉइड करवाऊंगा आपसे, ये चीज़ आप प्लीज़ मत करना कि डायरेक्टली बाय करो। ऑप्शन बाय करना बहुत ही नुकसानदायक चीज़ होती है, और करेंसी के अंदर अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो ना तो आपसे बड़ा पोपट दुनिया में कोई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि निफ्टी बैंक निफ्टी में तो कुछ प्रोबेबिलिटी भी है कि आप वहाँ पे प्रॉफिटेबल हो जाओगे, क्योंकि वहाँ पे सडन मूवमेंट्स आ जाती हैं। बट करेंसी में ऐसा है कि मार्केट अगर देखो साइडवेज हो गई ना, देखो यहाँ पे भी साइडवेज पड़ी हुई है, तो साइडवेज है ना, तो साइडवेज के अंदर वो साइडवेज पड़ी रहती है, कोई ऐसा मतलब ऐसी कंडीशन नहीं बनेगी कि आपको बहुत गंदी वाली मूवमेंट आ जाए। आप यहाँ पे देखो मैंने हंड्रेड लॉट को बाय करने के लिए लगाया हुआ है, जैसे ये मेरी प्राइस पे आएगी हो जाएगा, नहीं आएगी अपने पापा का कुछ नहीं जाता। क्यों नहीं जाता? क्योंकि काम करने का तरीका है, कॉमन सी बात है, लाइक धीमे धीमे प्रॉफिट्स गेन करते रहो, निकलते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। सो ये तरीका हुआ। अब क्या है भाई, यहाँ पर ध्यान देने की बात है, बाय तो हमें करना नहीं है, तो फर्स्ट टाइप का ऑप्शन और सेकंड टाइप का ऑप्शन तो हमारे काम का नहीं रहा। अब हमारे काम का क्या है, थर्ड ऑप्शन का टाइप क्या है, जिसको कॉल को हम सेल करके भी चल सकते हैं। सेल करने का मतलब ये होगा हम अगेंस्ट दाव लगा रहे हैं, मतलब मैंने बोला कि भाई मार्केट नीचे से ऊपर जा सकती है, तो मैं क्या करता था, कॉल को बाय करता था। अब क्या है, मैं कहता हूँ भाई मार्केट ऊपर तो जा सकती है बट 82 के ऊपर नहीं जा सकती, तो मैंने बोला कि मैं 82 की कॉल को सेल कर देना चाहता हूँ, तो यहाँ ऑप्शन सेलिंग भी की जा सकती है। इसी तरीके से नीचे की तरफ बात करें तो नीचे की तरफ जो पार्ट आएगा वो पी को सेल करने का आएगा। इसको कैसे, इसको कैसे समझें, मान लीजिए मैं कहता हूँ मार्केट ऊपर से 82 से 81 तक आने की हाई प्रोबेबिलिटी है, बट मैं ये भी कहता हूँ कि 81 से नीचे नहीं जा सकती, तो मैंने क्या किया, 81 की जो पी है मैंने उसको सेल कर दिया, और डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रैटेजीज के तहत लाइक हैजिंग करते हुए मैंने यहाँ पे अपनी पोजीशन को इस तरीके से बांध दिया कि मुझको लॉस और प्रॉफिट कितना हो सकता है वो भी मुझे पता लग जाए। देखो सबसे अच्छी बात पता है क्या है, शेयर मार्केट में लोग कहते हैं कि अनएक्सपेक्टेड हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। भाई वो लोग पागल हैं, उनको नहीं पता। क्यों नहीं पता? यहाँ पर पता है क्या है, आपको लॉस कितना होगा वो, और आपको प्रॉफिट कितना होगा वो, दोनों प्री डिफाइन है। प्री डिफाइन मीन जब हम ऑप्शन सेलिंग करते हैं ना, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या देखी जाती है, प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। मतलब मैं कोई काम करने जा रहा हूँ, उसके अंदर सक्सेसफुल होने की कितने हाई प्रोबेबिलिटी है, वो हमारे लिए ज्यादा कीमती होता है। सोचो कोई आदमी कहने लगा मैं सौवीं मंजिल से कूदना चाहता हूँ बिना पैराशूट के बिल्कुल जमीन पे, तो चांसेस कितने हैं बचने के chance? Point zero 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 one percent है ना। और कोई कहने लगा मैं सेम कूदना चाहता हूं बट मैं पैराशूट के साथ कूदना चाहता हूं, तो मेरे यहाँ पे नुकसान होने के चांस कितने हैं, like point zero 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 one percent है कि मुझे लॉस होगा, otherwise ninety nine percent point nine nine percent chance है कि मैं सही सलामत बच जाऊंगा। तो देखो चीज तो एक ही है ना, बात है प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी। लोग पता है क्या देखते हैं, लोग केवल प्रॉफिट लॉस देखते हैं। मान लो मैं यहाँ पे बोलूं यहाँ से कूदोगे अगर सौवीं मंजिल से आप, तो आपको मैं सौ करोड़ रुपए दूंगा, ठीक, चांसेस इतने हैं बचने के, हाँ, समझ रहे हो। और यहां से कहूं मैं यहां से कूदोगे तो आपको केवल क्या है यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज दूंगा। तो भाई देखो डिफरेंस तो बहुत बड़ा है। अब आदमी अगर रिस्क लेना चाहता है तो देखो वो ऑप्शन बाइंग कर सकता है जहां पे उसको रिस्क लेने में कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर वो सेफ्टी के साथ काम करना चाहता है देन डेफिनेटली वो क्या करेगा, वो ये सेकंड ऑप्शन ही चूज करेगा, कोई भी समझदार आदमी होगा तो। तो यहाँ पे समझने की बात क्या है, आप जो गलती करते हो ना वो ये करते हो कि आप ये नोटिस करते हो कि कितना पैसा बनेगा और कितना पैसा जाएगा। असली चीज ये नहीं है कि कितना बनेगा और कितना जाएगा, असली चीज छुपा के रखी जाती है। जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ बैक एंड का जो गेम है उसमें गेम ये आ जाता है कि आपकी प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी, अगर मैं बात करूं, हम ऑप्शन बाइंग की बात करें तो जीतने के चांसेस केवल थर्टी थ्री परसेंट हो जाते हैं, और मैं अगर ऑप्शन सेलिंग की बात करूं तो जीतने के चांसेस सिक्सटी सिक्स परसेंट हो जाते हैं। तो पहली बढ़त तो आपको यहां पर ही मिल गई मैथमेटिकली कि भाई मैं यहाँ पे जीतने के चांसेस मेरे ज्यादा हैं, कॉमन सी बात है। अब दूसरी चीज एक और ध्यान रखना, यहाँ पे ना डर इसलिए डराया जाता है कि भाई अनलिमिटेड लॉस हो जाता है। अनलिमिटेड लॉस नाम की कोई चीज नहीं होती, मैं आपको यहाँ पे भी करके दिखाऊंगा, प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कैसे किया जाता है। वो पोपट बनाने का तरीका है डराने का, ताकि आप क्या करें, सीधा ऑप्शन बाइंग करें। और ऑप्शन बाइंग करने पर यह बात ध्यान रखो, आप महीने में दस बार ट्रेड करोगे। ऑप्शन सेलिंग करने की बात करें तो महीने में चार बार ट्रेड करोगे। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे ज्यादा सेफ, सिक्योर, स्टेबल एंड चीजें की जा सकती है। जिसको ऑप्शन बाइंग करने देखो रोका तो किसी ने नहीं है, क्योंकि कॉमन सी बात है जिसे जो करना है वो करेगा, बट समझो जो समझ सकता है। अब यहाँ पे ध्यान देने की बात है, लॉसेज अगर यहाँ पे दिखा रहा है कि भाई पांच हजार तक के तुमको लॉस हो सकते हैं ना, तो यहाँ पे ध्यान रखना जो प्रॉफिट होंगे ना वो पंद्रह सौ के आसपास होंगे। मतलब समझ रहे हो कि एक रुपया यहाँ पे मिलेगा और तीन रुपए तक का आपको लॉस हो सकता है, ये चीज होती है। और आम जनता क्या चाहती है कि मैं एक रुपए का तो लॉस चाहती हूँ, है ना, यही तो चाहती है, और तीन रुपए का मुझे प्रॉफिट हो जाए। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, यहाँ पे ना दिक्कत एक हो जाती है कि प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी है ना यहाँ पर बहुत ज्यादा कम है, और अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे बहुत ज्यादा हाई है कि आपको फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट मिल जाएगा और basic सॉरी 1500 का प्रॉफिट मिल जाएगा। और लॉस होने के चांसेस, पहली बात तो यहाँ से यहाँ तक ही कम हो गए थे, बट फिर भी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है कि आपको कोई लॉसेज होंगे। वो एक्सट्रीम लॉस है कि अगर आप कुछ भी नहीं करते, मार्केट दुनिया ऊपर से नीचे हो जाएगी, उस कंडीशन में आपको क्या प्रॉफिट या क्या लॉस हो सकते हैं ना, वो एक्सट्रीम चीजें पहले ही बता दी जाती है। अगर आप बड़ी क्वांटिटी में काम कर रहे हो, मैं कहता हूं कि आपने बड़ा गेम खेला और बोला भाई मैं महीने के कम से कम एक लाख कमाना चाहता हूं, तो भाई एक बात तो बताओ, एक लाख कमाने के लिए आप कितने सारे बिजनेस करते हो? उसमें मान लीजिए आपने शॉप ओपन की, आपने कार रेंट पे दी, बीस लाख की गाड़ी सड़क पे चला रहे हो, तब एक लाख रुपए महीना कमाने की एक्सपेक्टेशन रख रहे हो, है ना। गाड़ी तबाह भी हो सकती है, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे पंगे हो सकते हैं। सो यहाँ पे भी ये चीज़ होती है। यहाँ पे क्या है, मान लो एक लाख का मुझे प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा ना, तो उसके लिए कम से कम मुझे तीन लाख रुपए तक का लॉस भी देखना पड़ सकता है एक्सट्रीम टू एक्सट्रीम कंडीशन में, और उससे ज़्यादा मुझे लॉस हो ही नहीं सकता। ये बात ध्यान रखना, जो लोग समझदारी से काम करते हैं वो यहाँ पे बार बार प्रॉफिट गेन कर जाते हैं। अब जैसे बात आती है अभी USDINR का ओवरऑल डाउन ट्रेंड चल रहा है, सो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो। मान लीजिए मैं फॉर एग्जांपल आपको बताने की कोशिश करूं तो मान लो मैंने मैं बच्चों वाली स्ट्रैटेजी की बात करता हूं। मान लो यहाँ पे प्राइस मेरा था कि भाई 82.75 का प्राइस ये है, तो मैंने देखा भाई 82.75 तो 83 का प्राइस ये है, और अभी प्राइस मेरा कहाँ पे चल रहा है, अप्रोक्स 82.65 के आसपास मेरा प्राइस चल रहा है। देखिए कहाँ पर है, आ, अगस्त मंथ तो हो गया, सितंबर मंथ देख लेते हैं। सितंबर मंथ का प्राइस कहाँ पर है इसको चेक कर लेते हैं, देन उसी के हिसाब से मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर ध्यान देने की बात यह आ जाती है कि भाई प्राइस जो है, वेट अ मिनट, यहाँ पे प्राइस अप्रोक्स 82.71 चल रहा है। देखो यहाँ पे क्या चीज़ें हम लोग कर सकते हैं उसको मैं समझा देता हूँ। अगर मेरा कहना है कि मार्केट नीचे की तरफ जाने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, ये बच्चों वाली स्ट्रैटेजी मैं फिर बोलता हूँ, मैं खुद इसको यूज़ नहीं करता हूँ। यहाँ पे नीचे की तरफ जाने के चांस है, तो उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, समझने के लिए समझना बहुत ध्यान से। मैंने चेक किया कि भाई मेरा ओवरऑल जो अभी ट्रेंड है ना, लाइक कुछ दिनों का स्विंग ट्रेड के लिए वो डाउन है। मैं कहता आ रहा हूँ बहुत दिनों से 83 था, 83 से घटते घटते अभी ये वापस 82 तक जाना चाहिए, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है। सॉरी अगस्त मंथ के हिसाब से काउंट किया मैंने, सितंबर में अलग काउंट होगा वो। तो यहाँ पे क्या है, मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने बोला भाई देखो मेरा कहना है कि मार्केट तो डाउन जानी चाहिए। सो उस कंडीशन में जैसे मैंने आपको बताया था कि हम क्या कर सकते हैं, ऑप्शन को सेल कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, या तो मैं कहूँगा कि भाई मैं 82.75 की पी को मैं बाय कर लेता हूँ। बाय तो हम लोगों को करना ही नहीं है, ये तो मैंने मना किया। तो हम यहाँ पे सेल किसको कर सकते हैं, हम सी को सेल कर सकते हैं कि भाई मैं काम करता हूँ 82.7500, इसकी सी का प्राइस क्या है। सी का प्राइस देखने के लिए हम कहाँ जाते हैं, एनएसई के चार्ट पे जाते हैं। यहाँ पर क्या है, आप एनएसई पे यहाँ पे सर्च करोगे ना करेंसी ऑप्शन डाटा, तो ये वाला पूरा का पूरा ओपन हो जाता है। ओपन होने पर यहाँ पे करेंसी में USDINR आप चूज करोगे और जो भी आपकी एक्सपायरी है, लाइक मान लीजिए मैं मंथली एक्सपायरी चूज करना चाहता हूँ, मंथली मैंने चूज की, लाइक मंथली है अप्रॉक्स 26 की, तो यहाँ पे चेक करते हैं।
यहाँ पे आप चेक करोगे तो यहाँ पे आपको पता लगेगा 8275, हमने 8275 की कॉल चेक करनी है। तो 8275 इज लाइक यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, तो इसका प्रीमियम का प्राइस है 0.2825। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ इज इक्वल टू 0.28 एंड 25, है ना। अब मैं क्या चाहता हूँ, हेज करना चाहता हूँ। मैंने बोला भाई मैं एक काम करता हूँ, 82 से लेकर 83 तक की देख लेते हैं। 83 का कितना है, 0.1850। तो ऊपर की तरफ जो है सी ई 83, उसका जो प्रीमियम का प्राइस चल रहा है 0.1850। अब देखो यहाँ पे ना मैं कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। यहाँ पे कंडीशन नंबर वन, लाइक मैं यहाँ पे पहले क्लियर कर लेता हूँ इसको थोड़ा सा। यहाँ पर कंडीशन क्या बन सकती है भाई, ध्यान से समझना। अगर आपने ये पोजीशन बनाई, इसको ना बेसिकली आपने यहाँ वाली कॉल को सेल कर दिया, ये पास वाली को सेल किया जाता है क्योंकि इसका प्रीमियम ज़्यादा है, तो ये हमें प्रीमियम पूरा रिसीव होगा। अब हेज करने के लिए कि हमें एक लिमिट से ज़्यादा लॉस ना हो, हेज का मतलब ये समझ लो कि आपने लाइक कह सकते हो सेफ्टी पर्पज़ के लिए इंश्योरेंस करा दिया कि भाई देखो मेरी ये मैंने ट्रेड डाली है, अगर मेरा एक्सट्रीम कुछ लॉस होना भी होगा ना तो मुझे पहले ही बता दो कितना हो सकता है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि आपको प्रॉफिट कितना बन सकता है और वो कैसे निकालते हैं, ठीक है, वो चीज़ समझो। देखो आपको क्या करना है, जो आपने सेल किया है ना जिस चीज़ को, वेट अ मिनट, जो आपने सेल किया है तो ये तो प्रीमियम आपको रिसीव होगी। अगर मान लीजिए मैं 10 लॉट में काम कर रहा हूँ तो 10 लॉट में मैथमेटिकल कैलकुलेशन के हिसाब से अगर USDINR like 8275 पर आके रुक जाता है, 8275 से नीचे गिर जाता है, ठीक, और अगर 8275 से ऊपर आ जाता है, तीन ही कंडीशन होंगी। तो हम यहाँ पे दो कंडीशन में विनिंग कंडीशन में काउंट होंगे। पहला will be like sideways market हो जाए तब भी हम प्रॉफिटेबल हो जाएंगे, मार्केट नीचे गिर जाए तब भी हम प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम बात करते हैं जो हमने सेल किया वो प्रीमियम हमको रिसीव होगा, तो 0.2825, इसका मतलब है अगर मैं 10 लॉट में काम करूंगा तो मुझको टोटल अट्ठाईस सौ पच्चीस रुपये का प्रॉफिट दिखाई देगा। मैं अगर यहाँ पे 100 लॉट में काम करूंगा, समझ रहे हो, तो मुझको यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार पच्चीस, अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचास का प्रॉफिट दिखाई देगा। वो कैलकुलेशन आप खुद ब खुद कर लेना, मैं अभी यहाँ पे आपको इजी करने के लिए ना 10 लॉट में करके दिखा देता हूँ। ये कैलकुलेशन देखो आपको करनी पड़ेगी, मैंने भी की है, मैंने भी सीखी है, तो आपको भी भाई सीखनी पड़ेगी। इसके लिए लोग पता नहीं क्या क्या सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, स्ट्रीक कर लो, ये कर लो, यार बच्चे वाली चीज़ है, इसके लिए भी तुमको मैथमेटिकल कैलकुलेशन यूज करनी पड़ रही है। तो मैं कहता हूँ आपको अपने मैथ की जो आपने पढ़ा है ना उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। तो हमको ये रिसीव होगा, अट्ठाईस सौ रुपये का प्रॉफिट हमको रिसीव होगा उस कंडीशन में ये हुआ। अब दूसरी चीज है, हम ना इसको बाय करेंगे, इसको हम सेल किया, इसको हमने बाय करना है, दूर वाले को बाय करना है। तो अब क्या होगा, बाय किया है तो इसका मतलब क्या है, इसका प्रीमियम तो जीरो होना है क्योंकि मैंने इसको बाय किया है, और ये 83 से ऊपर जितना जाएगा उसकी प्रीमियम उतनी बढ़ेगी। बट हम तो कह रहे हैं कि 8275 से नीचे रहना चाहिए या 8275 पे रहना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड हम लोगों का क्या है वो डाउन है। सो उस कंडीशन में मैं क्या करूंगा, इसमें से माइनस कर दूंगा अट्ठारह सौ पचास रुपये। अब इसके अंदर बड़ा सिंपल सा रीजन है। रीजन क्या है कि अट्ठारह सौ पचास रुपये इसके अंदर मैंने माइनस किए क्योंकि ये तो जीरो होनी तय है, ठीक है, और इसको भी जीरो होना है, तो इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है ना, लाइक ये डिफरेंस निकल कर आ रहा है, ये ये डिफरेंस हम लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट काउंट होता है।
तो हम लोगों को जो मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है ना वो कितना हुआ, लाइक इतना प्रॉफिट हम लोगों को होगा नौ सौ पिचहत्तर रुपये। अब देखो बहुत सारे लोग कहेंगे भाई ये तो नुकसान हो गया, ये तो केवल नौ सौ पिचहत्तर रुपये बने। भाई एक बात तो मुझे बताओ, तुमने किया क्या कद्दू? सोचने की बात है। पूरे महीने मार्केट साइडवेज हो गई तब भी तुमको कुछ नहीं करना, मार्केट नीचे गिर गई तब भी कुछ नहीं करना। और मैं आपको एक बात और बोलूं, खुशखबरी की बात जो होती है, जो बड़े प्लेयर गेम खेलते हैं, देखो बड़े प्लेयर रिस्क तो लेते हैं ना, कॉमन सी बात है। आम जनता में और जो थोड़ा पढ़ा लिखा आदमी होता है और उससे भी पढ़ा लिखा आदमी जो होता है वो बात करूं तो देखो इनमें डिफरेंस ये आ जाता है कि आम जनता रिस्क नहीं लेना चाहती, पढ़ा लिखा आदमी जो होता है वो थोड़ा सा रिस्क लेना प्रेफर करता है, लाइक बहुत कैलकुलेटेड रिस्क लेना प्रेफर करता है। बट आपने देखा होगा बड़ी बड़ी कंपनीज के मालिक जो होते हैं वो कभी कभी ऐसा होता है कि वो अनएजुकेटेड काउंट हो जाते हैं या डिग्री कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। क्यों? वो ज़्यादा रिस्क लेना जानते हैं। अब जितने ज़्यादा रिस्क लिया उसको ज़्यादा रिवॉर्ड मिला। कॉमन सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन सामने निकल के आता है, जितना रिस्क उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आपको वहां पर रिवॉर्ड मिलने वाला है। अब यहाँ पे आप देखो ये बड़ा प्लेयर जो होगा ये कहेगा भाई देखो मुझे करना तो कद्दू कुछ नहीं है ना, मुझे यहाँ पे नौ सौ पचहत्तर रुपये मिलने वाले हैं मंथ के अंत में, सिंपल सी बात है। और मेरा लॉस भी मुझे पहले बता दे अगर कोई तो, समझ रहे हो? ऐसा नहीं है कि शेयर मार्केट में जो लोग बोलते हैं ना, देखो ये वाली आम जनता क्या कहती है, शेयर मार्केट जुआ है, यहाँ पर काम करोगे तो पता नहीं लगता कब क्या हो जाए, कब कौन बर्बाद हो जाए। पता है क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन बेचारों के पास में नॉलेज ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है कि करना क्या है। आम जनता है, देखो आम जनता बेचारी अपने दाल रोटी का जुगाड़ करने में लगी पड़ी है, उसको नहीं पता कि वो यहाँ से अच्छा खासा पनीर निकाल सकती है, बना बनाया खाना निकाल सकती है, बट मेन चीज़ है उसको बताने वाला कोई हो तो। अब ये जो थोड़े से पढ़े लिखे लोग हैं जो ऑफिस जाते हैं, जॉब करते हैं, इन लोगों को ये बातें पता ज़रूर है, बट उन लोगों में थोड़ा लालच है। लालच क्या है कि भाई मेरा आर ओ आई बहुत कम आ रहा है। आर ओ आई मीन्स मैंने लगाया मान लो एक लाख रुपए, निकल के आए महीने के पाँच हज़ार रुपये या छः हज़ार रुपये। इनका देखो इन्होंने पढ़ाई तो की है बट उनका लालच थोड़ा एक्स्ट्रा है। क्यों लालच एक्स्ट्रा है? क्योंकि नौ सौ पचहत्तर कुछ भी नहीं दिख रहे हैं भाई, इसके पीछे एक जीरो लगा दी ना अगर इसके पीछे आपने, कि मतलब दस लॉट की जगह सौ लॉट में कर दिया आपने, तो मेरे भाई नौ हज़ार सात सौ पचास रुपये कम नहीं होते, समझ रहे हो। और आपकी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितनी लगेगी, अप्रोक्स कह सकते हो इन्वेस्टमेंट लगेगी एक लाख पचास हज़ार रुपये। मतलब हेज पोजीशन है ना, तो ब्रोकर भी जानता है कि ये बंदा पढ़ा लिखा आदमी है, पढ़ा लिखा आदमी है, इसी कारण इसने अपने लालच को कह सकते हो कवर किया कि भाई मैं कम खा लूंगा। सोचो कोई इंसान डायरेक्टली एटी टू सेवेंटी फाइव की पीई को, सॉरी सीई को सेल कर देगा तो उसको अट्ठाईस हजार दो सौ पचास रुपए मिलेंगे। अब जो लालची आदमी होगा, होगा कोई बात नहीं, देख लेंगे, देख लेंगे के चक्कर में उसको लेने के देने पड़ जाएंगे अगर ये मूवमेंट गलत कर गया तो। अब आप देखो ये बात आपको समझनी है कि आप लालची हो या फिर आप तमीज से काम करना प्रेफर करते हो। मैं तो तमीज से करना चाहूंगा, तो मैं तो भाई सिंपल सी बात है, कम खा लो बट आना चाहिए। और सबसे अच्छी बात है तुमने किया क्या यार कद्दू, सोचने की बात है ना, ये बात दिमाग में लाओ, बिना करे पैसे सोते सोते पैसे मिल रहे हैं, उससे ज्यादा बेस्ट अपॉर्चुनिटी I think कुछ हो सकती है क्या? मुझे तो कहीं पे ऐसी जगह नहीं दिखती जहां पे सोते सोते पैसे बनते हो। लोग क्या गलती करते हैं, लोग ये गलती करते हैं आर ओ आई ज्यादा निकालने के चक्कर में फंस जाते हैं, समझ रहे हो। वो मुझे नहीं करना, ना ही आप लोग प्लीज करना। तो यहाँ पे ये हुआ टोटल। अब आ जाते हैं वापस उसी जगह पे।
भाई ये तो तुमने बता दिया प्रॉफिट, अभी आप कह रहे हो कि रिस्क भी कैलकुलेटेड है, रिस्क पहले से ही पता लग जाता है कि कितना रिस्क होने वाला है। आइए वो भी समझा देता हूँ कैसे। देखो एक बात ध्यान रखना, आपने मान लीजिए इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, इन दोनों के बीच में मान लीजिए 83, मान लीजिए क्या है ये 83 माइनस 82.7500। सो टोटल यहाँ पे जो लाइक डिफरेंस निकल के आ रहा है ना, वो आ रहा है 0.2500। सो अब आपको अगर पता लगाना है कि मेरा कितना एक्सट्रीम लॉस हो सकता है ना, आप क्या कीजिए, ये बीच का जो डिफरेंस होता है इसमें से ये प्रॉफिट जितना आया उसको माइनस कर दो, 975 को माइनस कर दो। इसको माइनस करने के बाद में जो नंबर निकल कर आया उस नंबर को देखो, यहाँ पे क्या है 0.0 है ये, ठीक है, बीच में 0 लगाना रह गया था, सिंपल सी बात है। इसको माइनस करोगे 0.2825 से और माइनस करोगे 1850, तो यहाँ पे 0.0975 निकल कर आता है, ठीक है। ये थोड़ा सा हो गया था। सो यहाँ पे क्या हुआ, ये डिफरेंस आया। अब डिफरेंस कितना निकल कर आया, जब हमने इसमें से लाइक 0.2500 माइनस 0.0975, मतलब कितना हो गया अप्रॉक्स 0.15 and zero zero like two five. So यहाँ पे ये हमारा मैक्सिमम जो लॉस है ना वो इतना हो सकता है। अगर दुनिया ऊपर से नीचे भी हो जाए ना, उस कंडीशन में आपको अगर 10 लॉट में काम कर रहे हैं तो प्रॉफिट कितना बना, नौ सौ पिछहत्तर रुपए का तो आपको प्रॉफिट बनेगा, ठीक, और 1525 रुपए का आपको लॉस हो सकता है। अभी मैंने बताया था कि वन रेशियो थ्री तक हो जाता है ना, या थ्री रेशियो वन तक हो जाता है कि 3 रुपए तक का लॉस और 1 रुपए तक का प्रॉफिट। बट आप यहाँ पे देखोगे तो इतना ज्यादा भी नहीं है, है ना। आप यहाँ पे खुद कैलकुलेट कर सकते हो कि भाई अगर मैं इसको देखूं 975 और इसको मल्टीप्लाई 2 से भी करूं तो भी मेरा अप्रोक्स उन्नीस सौ पचास रुपए दिख रहा है। तो मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है, टू रेशो वन मुझे प्रॉफिट होगा। कितना होगा, टू रेशो वन मुझे प्रॉफिट होगा। तो कॉमन सी बात है भाई, 2 रुपए का मुझे लॉस हो सकता है और 1 रुपए का मुझे प्रॉफिट हो सकता है। बट यहां पर वही असली चीज आ जाती है जो आम जनता से यार छुपाया जाता है। और आम जनता भी मैं कहता हूं कभी-कभी तो फील होता है कि कहीं पोपट तो नहीं है, उनको भी ये बात समझनी चाहिए कि शेयर मार्केट में ना मेरे भाई, असली गेम ये नहीं है कि आपने कितना बड़ा कितना लंबा प्रॉफिट गेन किया, असली गेम है कि आपने कितने नंबर ऑफ ट्रेड किया और कितनी उसकी विनिंग प्रोबेबिलिटी थी। तो यहां पर मैं आपको ये बोल सकता हूं कि आपके जीतने की प्रोबेबिलिटी सबसे पहले तो मैथमेटिकली प्रूफ हो गई कि 66% है तुम जीतोगे। क्यों जीतोगे? मार्केट अगर साइडवेज हो गई तब भी आप जीत गए, मार्केट अगर नीचे गिर गई तब भी आप जीत गए। और मैंने बताया था लास्ट वीडियो में 60% चांस है मार्केट साइडवेज रहे, 20% चांस है मार्केट नीचे गिर जाए, 20% चांस होती है मार्केट ऊपर बढ़ जाए। और आपने तो ये बात देखकर ही ट्रेड ली थी ना कि ओवरऑल ट्रेंड अभी USDINR का नीचे की तरफ जा रहा है, तो आपको यहाँ पे ये 20% है ना, इसको और भी कम कर दो कि 10% ही है कि आपको लॉस होने की कोई प्रोबेबिलिटी बने, क्योंकि उसमें भी चांस हाई है कि एडअप हो गया यहाँ पे कि भाई ले भाई ये नीचे ही आ सकता है क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड डाउन है। और करेंसी के ट्रेंड को आइडेंटिफिकेशन करना ना बहुत ज्यादा ईजी है। मैं बोल भी चुका हूं 200 डेज मूविंग एवरेज भाई मैं खुद यूज करता हूं, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, समझ रहे हो। मैंने वीडियोस भी बनाई हुई है, बट फिर भी आप सिंपल चीजों को फॉलो नहीं करना चाहते। मैं कई बार बोलता भी रहता हूँ, लास्ट टाइम एक क्लाइंट का सेशन था, उनका खुद का कहना था आप ट्रेडिशनल स्ट्रेटजीज क्यों यूज नहीं करते। भाई उनसे पैसा नहीं बनता यार, अगर बुक वाली स्ट्रेटजी से पैसे बनते तो हर घर में एक ट्रेडर बैठा होता ना, कॉमन सी बात आ जाती है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि 66% चांस है कि आप जीतोगे। ये मैंने आपको ऑप्शन सेलिंग के बारे में एग्जाम्पल दिया। ऑप्शन बाय वाले जो होते हैं, देखो मैं ना तो उनको सपोर्ट करता हूं, आप करना चाहते हो भाई कर सकते हो, आपकी पर्सनल चॉइस है। हो सकता है आपको रात को सपने में भगवान जी आए हो और बोला हो बेटा कल USDINR बहुत गिरेगी, पी को बाय कर लेना दबाकर, सो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरे सपने में ऐसा कोई नहीं आया तो मैं तो भाई यहाँ पे मैथमेटिकल कैलकुलेशन फॉलो करूंगा and rules and regulation. Second point क्या है, यहाँ पे प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी हाई थी, ये तो हो गई। दूसरी चीज है, मुझको पहले ही पता है मेरे भाई लॉस कितना हो सकता है और प्रॉफिट कितना हो सकता है। इससे अच्छी चीज मुझे बता दो, दुनिया में कोई ऐसी जगह है क्या जहां पे पहले ही पता लग जाए कि प्रॉफिट कितना होगा और लॉस कितना होगा। लोग फिर भी इतने बड़े पोपट हैं, वो कहते हैं जी मालिक ये तो ऑप्शन तो जुआ है, ऑप्शन सेलिंग तो जुआ है। भाई तुमको करनी ना आती ना तो तुमके लिए तो सब कुछ सब जुआ है, ध्यान रखो। मुझे कोई कहने लगे प्लेन उड़ा लो, भाई मैं तो सबको मरवा दूं, क्यों मुझे साइकिल चलानी ना आती और मैं प्लेन पे हाथ रखूंगा तो क्या होगा, सबको पता है ना। और पायलट को बोलोगे भाई प्लेन उड़ाओ तो उसके लिए तो रोज का काम है, लाइक वो ऐसा आएगा जैसे आया खाया और चला गया हाथ धोकर। वही चीज यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है, प्रैक्टिस। सब कुछ आकर वापस रुक कर सब कुछ एक जगह पे आके बोलो ना तो फाइनल है प्रैक्टिस। लोग इतनी बड़ी गलती कर जाते हैं, उनको ये चार्ट रीडिंग लाइक छोड़ो, चार्ट रीडिंग भी छोड़ो, USDINR के अंदर ना एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है, मैं प्रॉब्लम आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे ना आप पैटर्न्स पे वर्क नहीं कर सकते। पहले मैं बहुत पैटर्न्स पे फोकस करने की कोशिश की थी स्टार्टिंग के टाइम पे, बट मेरा पोपट कटा। क्यों कटा? मार्केट तो खुलती है 24 घंटे पांचों दिन, और हम लोग ट्रेड लेने के लिए अवेलेबल होते हैं सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक। तो भाई अपना तो पोपट कट गया ना। सोचो रात को कोई पैटर्न बन गया, समझ रहे हो। लोग कहते भी रहते हैं कि सर आप पैटर्न पे काम नहीं कराते हो। भाई मेरी उंगली, मैं सीधा सीधा काम करने से जब मुझे प्रॉफिट हो रहा है, मैं उड़ता तीर क्यों लेना चाहूंगा कि आओ भाई मुझे मारो, अच्छा खासा तीर जा रहा था। ये कॉमन सा कॉन्सेप्ट है, आप खुद इंप्लीमेंट करो ना, आप खुद बुद्धि लगाओ यहाँ पे कैसे पैटर्न बन सकते हैं। ना तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन वाली स्ट्रेटजी वर्क करती है USDINR में, ना ही आप यहाँ पे पैटर्न पे वर्क कर सकते हैं USDINR पे। यहाँ पे आप काउंटर ट्रेड यूज करोगे, ऑप्शन सेलिंग करोगे, मार्केट साइडवेज हो जाए, अपने पप्पा का कुछ नहीं जाता। देखो अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ ना, अभी देखते हैं मार्केट कहाँ घूम रही है। मार्केट जो है वो यहीं कहीं धक्के खा रही होगी। रीज़न है भाई, और मैं यहाँ पे ऑलरेडी मॉर्निंग में ही एक्सप्लेन कर चुका हूँ। कोई कहे ना कि भाई आपको क्या कहना कैसे, देखो यहाँ पे एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि भाई 8249 मेरा बाय जोन है। यहाँ मैं क्या करता, मैं यहाँ पे आके बाय करता, ठीक। और ये मेरा एग्जिट जोन है, मतलब 8272 आज का हाईएस्ट जा सकता है। जाना तो 8275 तक है, बट वो मैंने पहले ही थोड़ा रखा हुआ है प्राइस ताकि टच हो जाए जाए तो। देन यहाँ पे हाई चांस है कि मार्केट आज 8249 के आसपास साइडवेज हो जानी चाहिए थी, क्योंकि अभी मार्केट का डाउन ट्रेंड है और आज की जो डेट है वो है 28 तारीख और अभी है नेक्स्ट एक्सपायरी। तो एक्सपायरी में हाई प्रोबेबिलिटी है कि वो डाउन साइड पे मूवमेंट करे। प्लस तीन से चार तारीख तक क्या होने वाला है, तीन से चार तारीख तक ये बिल्कुल अपने सपोर्ट जोन तक पहुंच जाएगा। अब आप कहोगे आपको भविष्य दिखाई देता है कि भाई वो भविष्य देखने की कोई ताकत नहीं आ गई मेरे पास में। मैं आपको बोलना चाहूंगा ये सारा गेम प्रैक्टिस का है और कुछ भी नहीं है। मैं यहाँ पे शर्त लगा के बोल सकता हूँ आपके सामने है और नीचे लाइक अगर बेसिकली जो यहाँ पे ग्रुप में मेंबर्स हैं वो देख भी रहे होंगे, आपको पहले मिल जाता है। एक बंदा बता दे कि एक दिन भी ब्रेक हुआ हो, ब्रेक मींस एक रेंज ब्रेक हुई हो, अगर आपको रेंज भी पता लग जाती है देन आप यहाँ पे गेम प्ले कर सकते हो। ये चीज मैं कई बार आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कैसे भाई तुमको पता लग गया कि eighty two seventy five, eighty two seventy five है, पकड़ के इसकी सी को सेल कर दिया, ठीक कर लिया सेल। और नीचे की तरफ जब ये आया था यहाँ पे, लाइक यहाँ पे आया था, या तो आप फ्यूचर को बाय करके चल सकते हो, किसी का फ्यूचर बाय नहीं है, जबकि हाई प्रोबेबिलिटी है नीचे गिरेगा, तो उस कंडीशन में मैंने क्या किया, सी के साथ गेम प्ले किया, लाइक इजीली बैठ सकते हो। और जैसे ही ये कैंडल वन मिनट का टाइम फ्रेम में देख रहे हो, ऐसा नहीं कि एकदम गधे पे सवार होकर ऊपर भाग जाएगी ये। यहाँ पे आते हैं, यहाँ आएगा, मैं क्या करूंगा, सी को एग्जिट कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, नुकसान हो गया थोड़ा सा चलेगा, प्रॉफिट कमाना है ना तो भाई देखो नुकसान को तो देखना पड़ेगा। कोई कहने लगे नुकसान नहीं होता, ये नहीं होता, भाई वो अपनी स्ट्रेटेजी के ऊपर है। अभी देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ पे देख रहे हो ये यहाँ पे 250 250, मैं चाहता हूं कि ये नीचे गिरे, मैंने बोला था आपको, और ये भी नीचे गिरे, तो यहाँ पे मुझे प्रॉफिट हो। अब कल एक्सपायरी है, इसको मैं बुक करूंगा, इसको शिफ्ट कर दूंगा नेक्स्ट पे, फिर भी मैं सेल चालू रखूंगा कि नीचे गिरे, नीचे गिर के बिल्कुल बॉटम पे जहां मुझे मेरे सपोर्ट जोन पे मिले वहां मैं क्या करने वाला हूं पता है, जो सेल वाला प्रॉफिट है वो तो बुक कर लूंगा, बाय वाले में जो लॉस है उसको एवरेज करके लाइक इसको 250 लॉट से सीधा 500 लॉट तक ले जाऊंगा, ले जाने पर नीचे से ऊपर तक के पूरा का पूरा प्रॉफिट बैठ के आराम से पलौथी मार के हाथ में चाय का ग्लास लेते हुए देखते देखते प्रॉफिट कमाऊंगा। ये मैं आपको कह रहा हूं खुल्लम खुल्ला सामने है मेरे भाई। और इसके अलावा किसी और में ट्रेड करने की खुजली आई डोंट थिंक मेरे अंदर होगी। क्यों? मुझे दिख रहा है भाई सिंपल सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड पैसा आ रहा है, दिक्कत क्या है, पैसे कमाने हैं हम लोगों को। यहाँ पे मुझे मेरे फेसबुक के पेज पे या इंस्टाग्राम के पेज पे नहीं डालना कि मैं भाई बैंक निफ्टी ट्रेडर हूँ या निफ्टी ट्रेडर हूँ। देखो एक बात ध्यान रखना, डेली डेली काम करने से प्रैक्टिस जनरेट होती है। डेली डेली काम करोगे, बार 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 वो काम करोगे, आप उसमें अच्छे बन जाओगे। वही चीज मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप ऑप्शन पे काम कर रहे हो ना, देन डेफिनेटली ये देखना सीखो यार एनएसई पे काम कैसे करते हैं, कितना प्रॉफिट मिल सकता है। लोग इतने बड़े पोपट है, देखो मैं उनको पोपट बोलूंगा, पोपट मीन्स कह सकते हो बुद्धि नहीं है या तो फिर रखना नहीं चाहते। भाई वो स्ट्रीक पे जा रहे हैं, स्ट्रीक प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं। और भाई स्ट्रीक प्लेटफॉर्म एक दिन, दो दिन, दस दिन, चलो एक महीना यूज कर लो, उसके बाद तो मैं कहता हूं प्रीमियम देखते ही पता लग जाना चाहिए बंदे को कि मेरी जेब में कितना पैसा आने वाला है और कितना जाने वाला है। अगर आप ये नहीं कर पा रहे हो ना, देन डेफिनेटली आपकी मैथमेटिकल कैलकुलेशन सही नहीं है, उनको सही करो। समझ रहे हो? ये चीज दिमाग में बिठाओ। स्ट्रीक पे क्या होता है, वो, वो घिसी पिटी स्ट्रेटजीज, ऊपर की कॉल बेचो, नीचे की पुट बेचो, ऊपर की कॉल सेल बाय करो, नीचे की पुट बाय करो, मार्केट साइडवेज रहेगी तो तुमको दोनों तरफ से पैसा मिलेगा, कद्दू मिलेगा। एक तरफ मूवमेंट हो गई ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। ये बच्चों वाली स्ट्रेटजी से यहाँ पैसा कमाओगे ना, नॉट पॉसिबल। कैसे कमा पाओगे बताओ? बहुत सारे लोग ऐसे हैं, लाइक क्या कहते हैं, देखो मैं बताता हूँ, मैंने देखा बहुत सारे, मेरे पास एक क्लाइंट आया, वो कहते हैं सर जी हमने एक चीज़ सीखी। मैंने कहा सिखाओ जी हमको भी। कहते हैं जब मार्केट साइडवेज होगी तब हम ज़्यादा पैसा कमाएंगे। मैंने कहा जी मानता हूँ। कहते हैं ऊपर की कॉल बेचेंगे, उसके ऊपर की कॉल को बाय करेंगे, नीचे की पुट बेचेंगे, उसके नीचे की पुट को बाय करेंगे। उसके बाद मैंने कहा फिर क्या करोगे? कहते हैं ये मार्केट साइडवेज रहेगी और हम इसको पैसे आते हुए देखेंगे। अगर भाई मूवमेंट आ गई एक तरफ की तरफ तो क्या कर लोगे, क्या कर लोगे? लास्ट के चार बार जो आपने ये put sell put sell C call sell करी थी ना, चार बार का कोटा ये एक ही बारी में डकार जाएगा और ये पूछेगा भी नहीं आपसे कि बेटा तुमने चार पिछले चार महीने से बैठे हो तुम मेरी वेट में, पांचवें महीने पूरा का पूरा आपको लेके चला जाएगा। तो ये बच्चों वाली स्ट्रेटजी से तो गेम खेलना I don't think यहाँ पे चलेगा। और इतना ध्यान रखो, USDINR ट्रेंड पता करना बहुत ईजी है। ये बात दिमाग में रखो कि यहाँ पर काम करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज यूज की जाती है। ये वाली स्ट्रेटजी से पैसे बनते तो हर घर में ट्रेडर बैठा होता, कॉमन सी बात आ जाती है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, काम करने का तरीका। लाइक यहाँ पे यार तुम काउंटर ट्रेड यूज करो ना, काउंटर ट्रेड्स यूज करो, कौन मना कर रहा है? ठीक, यहाँ पे आप ऑप्शन सेल कर भी रहे हो तो तमीज से सही जगह पर ऑप्शन सेल करो। कॉल को बेच के कॉल को खरीदना करना चाहते हो कर सकते हो, बट उससे बेटर और भी ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। सो कॉमन सी बात है, काउंटर ट्रेड स्ट्रैटेजी को आप यूज कर सकते हो। अब देखो मैंने यहाँ पे काउंटर ट्रेड ही तो डाली हुई है, क्या डाली हुई है, ये बाय सेल ट्रेड है, काउंटर ट्रेड ही तो बोलते हैं इसको। और बीच के गैप को फिलिंग को खाते हुए मैं चलूंगा और इजीली गैप का जो फिलिंग होगा वही मेरा प्रॉफिट काउंट होने वाला है। अब देखो मार्केट साइडवेज है, मैं आपको एक चीज़ बोल सकता हूँ, मेरे जितने भी ट्रेडर्स हैं ना, लाइक यहाँ पे आप देखोगे जितने भी ट्रेडर्स हैं, इतनी तो बुद्धि उनके पास आ चुकी है। मैं शर्त ला के बोल सकता हूँ, सामने से बोल सकता हूँ। और आने वाले टाइम में ना ट्रेडर्स के रिजल्ट जो है आपको मैं बताना चाहूंगा, रिजल्ट जो होते हैं ना मैं यहाँ पे डालता भी हूँ। देखो यहाँ पे क्लाइंट रिजल्ट में जाओगे ना आप यहाँ पे, तो क्लाइंट के सारे रिजल्ट मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। और मैं अभी यहाँ पे एक टीम क्रिएट कर रहा हूँ जिसके अंदर कह सकते हो लाइक वो टीम कुछ ऐसी होगी कि लाइक हम सारे के सारे फ्रेंड्स ही होंगे। फ्रेंड्स मीन्स कह सकते हो एक ट्रेडर लाइक टीचर एंड उस पार्ट से हटके बिल्कुल ऐसा चीज़ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि वो क्लाइंट जो है ना वो खुद को लाइक थोड़ा सा ग्रो कर पाए फाइनेंशियली। आप देख सकते हो यहाँ पे ये रिजल्ट जो है ना, ये रिजल्ट जो है वो उन लोगों के हैं जो लोग बिल्कुल जीरो से स्टार्टिंग कर रहे हैं। वो लोग हैं जो लोग अभी लाइक काम करना जिन्होंने स्टार्ट किया और मार्केट के बारे में समझना स्टार्ट किया। तो मैं तो यहाँ पे उनके रिजल्ट शेयर भी कर रहा हूँ और मैं चाहूंगा कि आप लोगों के भी रिजल्ट यहाँ पे निकल के आए। कॉमन सी बात है। तो currency market safe, secure, easy. अब यहाँ पर क्या हुआ होगा, जब मार्केट में मैंने पहले बता दिया कि देखो दोस्तों ये आज का लोअर जोन है, ये आज का हाई जोन है। अब कोई ही पोपट होगा जब उसको पता लग गया कि ये लोअर जोन का लेवल है और ये हायर जोन का लेवल है, वो क्या करेगा, या तो ऊपर की कॉल को सेल करेगा और नीचे की पुट को सेल करेगा। ये दोनों चीज़ें करके वो बैठा रहेगा, तब तक बैठा रहेगा जिधर की तरफ ब्रेक ना हो जाए। अब देखो अगर ये नीचे की तरफ आता आते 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 जब उसको पता लग गया ये जोन है, तो उस जगह पर जैसे ही कैंडल यहाँ पे बनती ना, वो क्या करता है, इस ट्रेड को एग्जिट कर सकता था। सिंपल सा फंडामेंटल। देखो दो चार सौ लोगों को लॉस कुछ नहीं होता, इतना नीचे आती ना, इतने का प्रॉफिट ये सी दे जाती है इसको, ये बात दिमाग में रखना। अब क्या है, नीचे आ गया, नीचे आते ही उसको पता है जोन है, अगर इस जोन को ब्रेक ना करते हुए ऊपर की तरफ चलना चालू हो गया तो कॉमन सा कॉन्सेप्ट है, उसको ये बात पता लग चुकी है कि जब यहाँ पे टच करेगा ना तो आपको क्या करना है, सी को एग्जिट कर देना है। समझ रहे हो, बुद्धि का सदुपयोग करना है। ये स्ट्रेटजी मैं कहता हूं बुक के अंदर निकाल के दिखा दो आपको, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, बुक। देखो मैं थोड़ी सी अतरंगी स्ट्रैटेजी करता हूँ यूज, और मुझे कभी-कभी अजीब भी लगता है कि यार मैं जब क्लाइंट को बताऊंगा कहीं क्लाइंट हंसेगा तो नहीं कि सर ये क्या यूज कर रहे हो, हमारे दिमाग में क्यों नहीं आया। बट मैं ये चीज़ कह सकता हूँ, दस साल पुराना, पंद्रह साल पुराना ट्रेडर है ना, उसको शर्त लगा के स्ट्रैटेजीज अगर आपको कहीं पे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, बुक कहीं पे मिल जाए तो मुझे बताना भाई, कभी ये तो यहाँ पे पड़ी हुई थी, नॉट पॉसिबल. और मैं ये भी कह सकता हूँ वो स्ट्रेटजीज USDINR के अलावा कहीं और काम भी नहीं करेगी मेरे भाई। तुम उसको जीबीपी में लगाओगे, टिकाओगे, नॉट पॉसिबल. आप उसको निफ्टी बैंक निफ्टी में लेके जाओगे, नॉट पॉसिबल. क्यों भाई? वो बनी USDINR के लिए है, क्योंकि इसके पैटर्न्स को, इसके काम करने के तरीके को, इसकी मूवमेंट्स को, इसके साइडवेज रहने का तरीका, या फिर जो भी चीजें हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन के ऊपर स्ट्रेटजीज होती हैं। और सारा गेम स्ट्रेटजी का है। सड़क पे चलते हुए एक इंसान पहले दिन गाड़ी चलाता है, ठोक देता है, एक जिंदगी भर गाड़ी चलाता है, कभी एक्सीडेंट नहीं होता। गलती किसकी थी, सड़क की या गाड़ी की या इंसान की? कॉमन सी बात है, इंसान की, माइंडसेट की, उसकी साइकोलॉजी की, वो किस तरीके से काम करता है, वही चीज यहां पर है। समझे ना? यहां पे क्या कर सकते थे, अब देखो यहां पे वो बंदों ने क्या किया होगा। पहली चीज तो ये है ओवर ट्रेडिंग। ना तो मैं खुद करता ओवर ट्रेडिंग, ठीक है, कॉमन सी बात है, अपॉर्चुनिटी नहीं बनी ना, अपॉर्चुनिटी नहीं बनी तो नहीं बनी, पागलों वाला काम नहीं करना कि फालतू का टाइम पास करना है। एक ट्रेड थी एग्जिट की, क्योंकि नीचे की तरफ मिला मुझे, नीचे भी कहां पे, यहां तक आया, मैंने यहां पे इसको एग्जिट कर दिया। I was aware कि भाई ठीक है, यहां तक आगे निकल लो, मैं निकल लिया। यहां पे वापस क्या है, आप देख रहे हो लगा हुआ है, अभी तक कोई ट्रेड नहीं डली, सिंपल सी बात है। और बीच बीच में प्रॉफिट बुक होके वो कंसोल में आ चुके हैं। यहाँ पे मत कहना कि ये तो माइनस दिख रहा है, माइनस नहीं है, बीच बीच में गैप अप करके वहां पे जा चुके हैं। देन ये भी टू ट्वेंटी टू हंड्रेड वहां पे चले जाएंगे। सिंपल सी बात ये आती है कि अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे, अब मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है, मैंने लगाया हुआ है ऑर्डर कि भाई यहाँ पर क्या है 49 पे आए तो मेरा 100 लॉट बाय हो जाए अगस्त मंथ, मतलब जो मैंने सेल किया हुआ है बाय हो जाए, मतलब मेरे इस वाले जोन के ऊपर आके बाय होगा, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से अभी ऊपर की तरफ भागेगा, तो मैं फिर से यहाँ पे आने पर इसको फिर से बांध दूंगा। अपने पापा का कुछ नहीं चाहता। सेकंड पॉइंट आ जाता है, जो क्लाइंट होंगे ऊपर की सीई को सेल करेंगे, मार्केट आज बीच में खुली ना, अगर यहाँ पे खुली और नीचे की पीई को सेल करेंगे, और ये मंथली कर सकते हैं, वीकली कर सकते हैं, उन पर डिपेंडेंट करता है, वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो कितना रिस्क ले सकते हैं। क्लियर। और वैसे भी हम लोग 80-20 रूल फॉलो कर रहे हैं, 80-20 रूल के अंदर नुकसान होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। क्लाइंट खुद बोलता है अजी मालिक नुकसान नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि USDINR बहुत ही सिंपल तरीके से काम करता है। अब यहाँ पे क्या है, मार्केट जब नीचे की तरफ आ रही है नीचे की तरफ आने पर क्या होगा, कॉल की वैल्यू गिरेगी, है ना, पुट की वैल्यू बढ़ेगी, मैं अग्री करता हूं। बट कॉल की वैल्यू जो गिरेगी जब वो नीचे की तरफ आएगा और यहां आ जाए तो आपको क्या करना होता है, कॉल को एग्जिट कर देना होता है। इसी तरीके से नीचे से अब वो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, है ना, नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ जाने की हाई प्रोबेबिलिटी होगी, और नहीं भी गया, साइडवेज भी हो गया ना, तब भी आपकी पीई की वैल्यू आपको ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाएगी। अगर यहाँ पे आके ये नुकसान करा भी दिया इसने थोड़ा सा, तो मेरे भाई बुद्धि लगाओ, जो सी में प्रॉफिट गेन किया, जो सी में प्रॉफिट आया, अगर वो प्रॉफिट इधर चला गया, अपने पापा का क्या गया, नुकसान हुआ क्या? कॉमन सी बात आती है। मार्केट पूरे टाइम आज साइडवेज खड़ी हो जाए, पूरे हो ही गई, थोड़ा सा टाइम बचा है, पूरे टाइम साइडवेज हो गई खड़ी, यहाँ पे किसी ने ओवर ट्रेडिंग तो नहीं की ना, पता लगा वो दसियों ट्रेड कर रहा है दिन में, बीसों ट्रेड कर रहा है। जब तक लॉजिक क्लियर ना हो ना, मैदान में मत उतरो, समझ रहे हो। कोई भी हो, वो कोई भी मैदान होता है, डॉक्टर कोई बनने जाता है भाई, सालों की प्रैक्टिस करता है, इंजीनियर बनता है तो सालों की प्रैक्टिस करता है, इधर का कोर्स कर, उधर का कोर्स कर, ये कर वो कर, कोई भी चीज़ें होती हैं आपको टाइम मांगती है। अब आप टाइम देना ही नहीं चाहते, देख रहे हो, बस सुबह केवल एक घंटे के अंदर ये मूवमेंट हल्की सी काउंट हुई है, उसके बाद में मार्केट साइडवेज है। साइडवेज में एक ही बंदा पैसा कमा सकता है जिसको बोलते हैं ऑप्शन सेलर। I wish यार ऑप्शन के ऊपर जो बातें मैंने यहाँ पे आपको क्लियर की है ना, वो अच्छे तरीके से क्लियर हो गई होगी। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो वो क्या कर सकता है नॉर्मली, उसको मैं बताना चाहूँगा। ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखो, महीने में बाईस ट्रेडिंग डेज होते हैं। बाईस में से अगर आपने दस ट्रेडिंग डेज में भी ट्रेड की ना, जैसे आज ट्रेड नहीं बनी, अपने पापा का क्या जा रहा है, नहीं बनी ना बने, डेली डेली मजदूरों वाली मेंटलिटी को चेंज करना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हो, ये बात ध्यान रखना। तो दस दिन भी अगर ट्रेड लग गए और दस दिन में से आठ दिन भी आप पॉजिटिव निकल गए ना भाई, आप उन लोगों से दस कदम आगे होंगे जो लोग नौकरी कर रहे हैं, वो बीस हजार तीस हजार वाले। ये बात ध्यान रखना। मार्केट में कब ट्रेड करना है और कब ट्रेड नहीं करना है, इसी को एक्चुअल में ट्रेडिंग कहते हैं। और लोगों को लगता है डेली डेली ट्रेड करना है, पैसा ही पैसा, नॉट पॉसिबल यार। इस तरीके से पैसे कमाओगे ना तो जल्दी बहुत बहुत ज्यादा कह सकते हो गरीब हो जाओगे, ये बात ध्यान रखो। विदाउट रीजन एक चवन्नी क्यों दोगे तुम यहाँ पे, सोचने की बात है मेरे भाई, आप खुद बुद्धि लगाओ। तो ये नंबर है, किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकता है मैसेज करके, नीचे मैंने form भी डाला हुआ है, form से पूछ सकते हैं। प्लस काफी लोग ऐसे हैं जो लोग केवल कह सकते हैं कि मुझे ट्रेड यहाँ पे करनी है, एक सेकंड में इसको नीचे करता हूँ, ट्रेड करनी है प्रीमियम ट्रेड लेवल्स के अंदर। इसमें क्या है, मैं केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए कि भाई यहाँ से यहाँ तक हो सकता है, अपना प्लान बना लो, उनको पता होता है, मैक्सिमम क्लाइंट्स को पता होता है कि करना क्या है, क्लियर। कुछ को नहीं पता क्योंकि वो बेचारे नए हैं, वो भी सीख जाएंगे। सो, यहाँ पर आपको शेयर हुआ, ये शेयर होते ही आपको गेम पता लग जाता है कि भाई ये गेम हो सकता है आज के लिए, ये केवल इंट्राडे के लिए। और मैं यहाँ पे नया पार्ट ऐड करने वाला हूँ जिसके अंदर मैं अब मैं ऑप्शंस के अंदर ऑप्शन सेलिंग के बारे में बताऊंगा और वहां पे ट्रेड लेवल आइडिया शेयर भी कर दूंगा, नो प्रॉब्लम, बिकॉज काफी सारे लोग ऑप्शंस में काम करना चाहते हैं, उनको समझ में आ रहा है कि डेली डेली वाली मजदूरी से हटकर भी एक काम होता है जिसमें सच में पैसा बनता है, कॉमन सी बात है, समझ रहे हो। तो ये चीज आती है। तो यहाँ पर अगर आप ज्वाइन होना चाहते हो इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर, देन डेफिनेटली आप हो सकते हो।
यहाँ पे आपको क्या करना है, जो नंबर दिए गए थे उन नंबर पे मैसेज कर सकते हो, वरना एक ऑप्शन और है, नीचे मैंने थ्री demat account की लिंक दी हुई है, ठीक है। उनमें से किसी भी एक demat account के साथ आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। नीचे लिंक है पिन कमेंट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी। अकाउंट ओपन करने के बाद में आप मुझे मैसेज कर देना कि भाई अकाउंट ओपन हो गया है, साथ में विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको ग्रुप के अंदर ऐड कर लिया जाएगा। I wish यहाँ तक की बात क्लियर हो गई होगी, ऑप्शंस क्या होता है ये क्लियर हो गया होगा, क्या करना चाहिए वो क्लियर हो गया होगा। फिर भी किसी कमेंट में क्लियर नहीं है तो कॉल करके या मैसेज करके व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। प्लस यहाँ पे ज्वाइन होना चाहते हो, नीचे डीमेट की लिंक दी है। अभी वीडियो खत्म होने पर तुरंत वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ या पिन कमेंट में जाओ, अपना अकाउंट ओपन करके तुरंत आप यहाँ पे मैसेज करके इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर भी ऐड हो सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है।